डियर व्यूअर्स, आप देख रहे हैं sindhi Teacher। मैं आपको बुनियादी sindhi, basic sindhi, starting sindhi से पढ़ाने की कोशिश कर रही हूँ। उसके बाद हमने स्टार्ट किया है क्लास 3 से क्लास 10 तक। रोज़ाना एक चैप्टर पढ़ेंगे, एक्टिविटी करेंगे, कोई चैप्टर मिस नहीं होगा। class 3 हम मुकम्मल कंप्लीट कर चुके हैं। उसके बाद class 4 स्टार्ट है तरतीब से। class 4 में हम सबक 13 पढ़ चुके हैं, chapter 13 कंप्लीट हो गई है। आज हम पढ़ेंगे chapter 14, जिसे sindhi, sindhi में सबक चौॾहूं पढ़ते हैं। आज हमारे पास सबक का टाइटल है अंधो फ़कीर, मतलब अंधा फ़कीर, नाबीना फ़कीर, अंधा फ़कीर, जिसको नज़र नहीं आता, जो देख नहीं सकता। इसके बारे में पढ़ेंगे इस चैप्टर में। अब्बा इहो केर आहीं, एक आदमी है जो अपने बच्चे से पूछ रहा है, बेटा ये कौन है। ठीक है। बाबा इहो अंधो फ़कीर आहीं, उसका बेटा, बेटा कह रहे हैं बाबा यानी अब्बू ये अंधा फ़कीर है। हिन के बाज़ार में बैठल डिठम, मैंने इसको बाज़ार में बैठा हुआ देखा। वीचारो बैठो रहो, बेचारा बैठा रहा, पर के भी हिन ॾांहुं न निहारो, पर किसी ने भी इसकी तरफ नहीं देखा। के मतलब किसी ने, हिन ॾांहुं इसकी तरफ, निहारो मतलब नहीं देखा, मुतवज्जा नहीं हुआ। मूंखे मथसि रहम आयो ऐं खेसि घर वठी आयुसि, मुझे इसके ऊपर रहम आया और मैं इसको घर पर लेकर आया। यानी कि ये एक घर में फ़कीर है और इसका बाप पूछ रहा है ये कौन है, आप इसको लेकर आए, तो उसका बच्चा पूरी स्टोरी इसको बता रहा है। फिर उसका बाप जो है फ़कीर से पूछ रहा है नेक्स्ट पेरे में, फ़कीर साईं तू केर आई, फ़कीर जनाब आप कौन हो। अब फ़कीर जवाब दे रहा है, साईं मां हिक जॾो आया, जनाब मैं एक माजूर हूँ। माजूर हूँ मतलब वो नाबीना है तो वो माजूरों में शुमार हो गया, मैं एक माजूर हूँ। जड्डो का मतलब है माजूर। बाज़ार में बैठो हुस तम कुछ मिले, बाज़ार में बैठा रहा कि मुझे कुछ मिले, पर के भी कुछ ना डिनो, पर किसी ने भी मुझे कुछ नहीं दिया, दिया। डिनो मतलब देना। धणी ओहां जे नेंगर के खुश रखे, खुदा आपके बेटे को खुश रखे। मूंखे हित वठी आयो, मुझे यहाँ लेकर आया। ऐं मानी ॾियाईं, और मुझे खाना दिया। मानी कहते हैं खाने को, रोटी देना या मानी खाना देना। अब इसकी अब इसके वालिद साहब ने सारा माजरा पूछ लिया, बेटे से भी फ़कीर से भी। अब ये कह रहा है शाबाश पुट, शाबाश बेटे।
अहिड़नि जी मदद करणु बि मदद करणु ऐं बुकियनि खे मानी खाराइणु, ऐसों की मदद करना मतलब माज़ूरों की मदद करना, फ़क़ीरों की मदद करना और भूखों को खाना खिलाना सवाब जो कम आहे, सवाब का काम है। ॾिस फ़क़ीर तोखे कीअं न पियो दुआई दुआऊं करे, देखो तो फ़क़ीर तुम्हें कितनी दुआएं दे रहा है। अब इसकी एक्टिविटी करेंगे। इसी चैप्टर की एक्टिविटी है मश्क। फर्स्ट है अलिफ, हेठियनि सवालनि जा जवाब ॾियो, यानी नीचे ये जो सवाल है इनके जवाब दें। ये चार सवाल हैं, हमने ये चारों सवाल कॉपी में लिखे हैं, वो मैं कॉपी से आपको समझा दूंगी डिटेल्स में। अभी हम इसके आगे के एक्टिविटी करेंगे। बे है खाल पुरियो जई, यहाँ पे जो अल्फाज नहीं हैं वो लिखने हैं, जैसे कि लिखण, लिख, लिखंदो। ये फर्स्ट सेकंड थर्ड फॉर्म है। लिखण का मतलब है लिखना, लिख का मतलब भी लिखना है, लिखंदो का मतलब भी लिखना ही है, लेकिन first form second form third form है, ठीक है। डोड़न दौड़ ढोड़ो, डिसन डिस डिसंदो, कटन कट कटंदो, झलन झल झलींदो, ठाहिन ट ठाहींदो, हटाइन हटाओ हटाईंदो, पढ़न फड़ परिंदो, ठीक है, परिंदो। ये सब हो गए। अब जो है इसकी नेक्स्ट एक्टिविटी है जुमला ठाहियो। इसमें है हम जो है तो मैं आप लोगों को ये बताऊंगी कि ये इनके मतलब क्या है। लिखन का मतलब है लिखना, दौड़न का मतलब है दौड़ना, डिसन का मतलब है देखना, कटन का मतलब है मुश्किल, झलन का मतलब है रोकना, ठाइन का मतलब है बनाना, हटाइन का मतलब है हटाना, पढ़न का मतलब है पढ़ना। ये सब एक्टिविटी हो गई है। अब ये जो लास्ट में रहती हैं जुमला ठायो, मतलब यहाँ से एक अल्फाज लेना है और यहाँ से और ये वाला, तीनों में से एक एक अल्फाज लिख के, जैसे कि ये तीन है तो तीन हमें जुमले बनाने हैं, जो मैं कॉपी में बना चुकी हूँ, आपको दिखाती हूँ। फर्स्ट एक्टिविटी थी हमारे पास क्वेश्चन आंसर की, जो हमने स्किप कर दी थी, यहाँ लिखे हैं मैंने। हेठियनि सवालनि जा जवाब ॾियो। छोकिरे बाज़ार में कंहिंखे ॾिठो? लड़के ने बाज़ार में किसको देखा? छोकिरे बाज़ार में हिकु अंधो फ़क़ीर खे ॾिठो। छोकिरे लड़के ने बाज़ार में एक अंधे फ़कीर को देखा। छोकिरे फ़क़ीर खे केॾांहुं वठी वियुसि?
छोकिरो फ़क़ीर खे पंहिंजे घर वठी वियो। लड़के ने फ़क़ीर को कहाँ लेकर गया लड़का? लड़का फ़क़ीर को अपने घर लेकर गया। छोकिरे जी पीउ फ़क़ीर खां छा पुछियो? लड़के के बाप ने फ़क़ीर से क्या पूछा? छोकिरे जे पीउ फ़क़ीर खां पुछियो, फ़क़ीर साईं तूं केरु आहीं? लड़के के बाप ने फ़कीर से पूछा, जनाब फ़कीर आप कौन हैं? फ़क़ीर छा चयो? फ़कीर ने क्या कहा? फ़क़ीर चयो, साईं मां हिकु जॾो आहियाँ, मैं एक माजूर हूँ। आप यहाँ तक भी लिख सकते हैं और बाकी आगे भी। बाज़ार में बैठा हुअसि त मूं कुझु मिले पर कंहिं बि कुझु न ॾिनो। बाज़ार में बैठा रहा कि मुझे कुछ मिले पर किसी ने भी कुछ नहीं दिया। धणी अव्हां जे नींगर खे ख़ुशि रखे, मूंखे हित वठी आयो ऐं मानी ॾियाई। खुदा तुम्हारे बेटे को खुश रखे जो मुझे यहाँ लेकर आया और इसने मुझे खाना खिलाया। ये मैंने अपनी तरफ से लिखे हैं, जो बुक में लेसन को रीड करके आपके स्कूल के अलग हो सकते हैं, आप वो लिख दीजिए। इसी चैप्टर में से कुछ मुश्किल अल्फाज लिखे हैं। केर, केर का मतलब है कौन। अंधो फ़कीर, अंधा फ़कीर। बैठल ॾिठम, बैठा देखा। वीचारो मतलब बेचारा। बैठो रहियो, बैठा रहा। खे मतलब कोई। हिन ॾांहुं इसकी तरफ। निहारो मतलब देखना या मुतवज्जा होना। मठस इसके ऊपर। वठी आयसि ले आया। झॾो मतलब माजूर। वहाँ का मतलब है तुम्हारे। साईं का मतलब है जनाब या मोहतरम, दोनों में से कोई भी आप लिख सकते हैं। नींगर का मतलब है बच्चे, बच्चे, बेटे भी बोल सकते हैं, बच्चे भी, लेकिन बेटे जो है पुट में आएगा, ओनली बच्चे सही है। हित का मतलब है यहाँ। डिनाई का मतलब है दिया। हेणन मतलब ऐसों को। बुकियन मतलब भूखों। मानी मतलब खाना या रोटी। काराइन का मतलब है खिलाया। कई किस तरह या कैसे। अज हमें जो लास्ट एक्टिविटी हमारे पास जीम थी, जिसमें मतलब तीन अल्फाज चुन के जुमले बनाने थे, उसमें से हमने तीन अल्फाज बनाए हैं। अज अरबा आही मतलब आज बुध है। काल अंगारो हो, कल जो है मंगल था। सुबाणी खमीस थींदो, सुबह जुमरात होगा। इसी के साथ ये चैप्टर कंप्लीट हो गई है। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। अल्लाह हाफिज़।